ये हैं अनुज, एक सफल बिजनस्मैन. ये दिन प्राती दिन नई उचाईयों को छू रहे हैं. इन्हें अभी एक बहुत इंपोर्टन प्रोजेक्ट मिला है. Congratulations अनुज! Thank you शिखर. अनुज, कुछ परिशान लग रहे हो? हाँ शिखर, नेक्स्ट वीक कस्टमर ओफिस विजिट करने आ रहे हैं. और ओफिस की टाइल्स की फिनिशिंग बड़ी खराब है. हाँ, ये तो है. कहीं कस्टमर पर नेगेटिव इमिज ना क्रियेट कर दे. ओ, तो ये बात है. बहुत ओनलाइन सर्ज की, पर कोई समाधान नहीं मिला. क्यों ना किसी एक्सपर्ट की सला ले? सर, कैसे हैं आप? भाई, हम टाइल्स की फिनिशिंग से बहुत परेशान हैं. लेकिन सर, आपके ओफिस में थो अच्छी क्वालिटी की प्रीमियम विट्रिफाइट टाइल्स कुछ समय पहले ही लगी थी. लेकिन टाइल्स की फिनिशिंग प्रॉपर नहीं हुई है. और कुछ टाइल्स थोड़ी सी बाहर भी आ रही है. सर, इसमें टाइल्स की कोई गलती नहीं है, लेकिन टाइल अधिसिव की पकड़ धीरी लग रही है. टाइल अधिसिव की क्या गलती हो सकती है? जी हाँ, कॉंट्राक्टर ने कहीं साधारन टाइल अधिसिव लगा दिया होगा. इन साधारन टाइल अधीसिव का स्किड अधीशन बहुत ही कम होता है जिसके कारण टाइल्स लगाने के तुरंत बाद नीचे खिसक जाती है और उनकी फिनिशिंग प्रॉपर नहीं होती तो फिर भाई इसका क्या सलूशन है? सलूशन है न? JK Cement लेकर आए हैं टाइल अधीसिव की रेंज में एक नया सदस्य जेके सिमेंट टाइल मैक्स 211 अंटी स्किड अधीसिव ये ग्रे सिमेंट आधारित अडवांस पॉलिमर एन्रिच टाइल अधीसिव है इसके नैनो पार्टिकल सबस्ट्रेट को टाइल से जोड कर रखते हैं जो टाइल्स को स्किड होने नहीं देते जी हां सर इसकी मजबूत पकड के कारण टाइल्स को लगाने में भी कम समय लगता है और वाटर क्योरिंग की भी आवशकता नहीं पड़ती भाई हमारी यहां तो विट्रिफाइड टाइल्स अल्रेडी लगी हुई है क्या फिर से तोड़ खोड करनी पड़ेगी सर जेके सिमेंट टाइल्स का अंटी स्किड अधीसिव इंटीर अप्लिकेशन के लिए बेस्ट अधीसिव है जिसमें विट्रिफाइड और सिरामिक टाइल्स लगाई जा सकती है इस अधीसिव से एग्जिस्टिंग टाइल्स के ऊपर भी टाइल्स लगा सकते हैं जिसे टाइल ओन टाइल अप्लिकेशन बोलते हैं अरे वाह ये तो परफेट सलूशन है जेके सिमेंट टाइल्स 211 अंटी स्किड अधीसिव प्रफेट स्किड अधीसिव स्किड अधीसिव के घूड़ के अधीसिव स्किड वगाई टाइल्स